नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर वाई राखी, आपका स्वागत अभिनंदन करती हूं। आप में से बहुत सारे लोगों ने कहा राखी जी हम आपसे बात करना चाहते हैं, अपने मन के सवाल आपसे पूछना चाहते हैं। आप लोग बहुत सारे कमेंट्स में भी सवाल लिखते हैं, इंस्टा पर भी लिखते हैं, मैं कोशिश करती हूँ जवाब दूँ। आप फेसबुक पेज पर भी लिख रहे हैं, मैं कोशिश करती हूँ मैं जवाब दूँ, लेकिन आखिर मैं अकेली हूँ और आप पाँच लाख लोग हैं, मैं सबके जवाब नहीं दे सकती। तो चलिए हमने आपके लिए एक नई सीरीज शुरू कर दी है। आपको करना क्या है, मैं आपको एक छोटा सा वॉइस मैसेज सुनाने जा रही हूँ, सुनिए।
Poonam Dhillon here, you are very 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 beautiful. और जो आपका बोलने का स्टाइल है, मतलब मैं क्या बोलूं आपको, मतलब मेरा तो ना दिल ही आ गया आपके ऊपर। मैं तो आपका।
खैर ये इनका दिल मेरे ऊपर आ गया, पर मेरा दिल इन पर आया हुआ है। Poonam ji thank you so much, आपकी आवाज़ भी बहुत अच्छी है। आपको भी बस इसी तरह से अपने वॉइस मैसेजेस हमें भेजने हैं, लेकिन मेरी तारीफ़ें नहीं करनी है। आप सीधा ये बोलिए, मेरा नाम है डॉक्टर वाई राखी, राखी जी मैं अपना एक व्यापार शुरू करना चाहता हूं और मेरा व्यापार कब तक शुरू होगा। प्लीज़ अपनी डेट ऑफ बर्थ मुझे मत भेजिएगा और वॉइस मैसेज ज़ोर से बोलकर भेजिएगा। अगर आपके वॉइस मैसेज धीमी आवाज़ में हुए तो हम जवाब नहीं दे पाएंगे। अपनी दो हज़ार इक्कीस की वीडियोस के अंदर जो भी मैं शूट करूंगी पहला, उसके अंदर हर वीडियो के अंदर मैं दो वॉइस मैसेजेस लूंगी, कार्ड खोलूंगी और आपके सवालों का जवाब दूंगी, वो भी बिना किसी फीस के, मुफ्त। तो क्या आप मुझसे सवाल पूछना चाहते हैं? तो तुरंत मुझे वॉइस मैसेजेस कीजिए। तीन नंबर आपको ऊपर मेरे बैनर पे दिख रहे हैं, यहाँ चलते हुए दिख रहे हैं, तो आप तुरंत इन तीनों नंबरों पर वॉइस मैसेज भेजिए। नमस्कार, मेरा नाम है राखी जी ये, और मैं आपसे पूछना चाहता हूं मेरी सरकारी नौकरी कब लगेगी। बस दैट्स इट. आपका नाम और आपका सवाल मुझ तक पहुंचे, इसे हम वॉइस मैसेज में सुनाएंगे और हाथ के हाथ कार्ड निकालकर आपको जवाब देंगे, वो भी बिना किसी पैसे के। ठीक है, तो आपके वॉइस मैसेजेस का रहेगा इंतजार और रहेगा दो हज़ार इक्कीस का इंतजार। Thank you. नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। नतमस्तक होती हूँ आपके सामने। आप सोच रहे हो कि आज मैम टेबल पर पता नहीं क्या क्या सामान लेकर बैठी हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि मुझे ज्योति जी ने ये खूबसूरत सा सूट भेजा है, रितु अग्रवाल जी ने एक सूट बहुत अच्छा भेजा है, वो गर्म सूट था, ग्रीन कलर का था, बहुत ही ब्यूटीफुल था। वो सूट इतना प्यारा था कि मेरी मम्मा बैठी थी मेरे साथ, मम्मी ने बोला ये सूट तो मुझे चाहिए। I hope so Ritu Agarwal ji आपको बिल्कुल बुरा नहीं लगा होगा मैं आपका भेजा हुआ कोई सूट पहनूँ या मम्मा पहने। देखिए मैं मानती हूँ कि माता पिता की खुशी से कोई भी बड़ी चीज़ नहीं होती, तो माँ को वो सूट पसंद आया, मैंने मम्मा को वो सूट दे दिया। और ये ज्योति जी ने इस सूट के साथ मुझे बिंदी भेजी, उन्होंने झुमके भेजे और चूड़ियाँ भेजी। मैं नतमस्तक होके आपके इस गिफ्ट को अपने माथे पर लगाती हूँ, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो किसी ने मुझे ये खूबसूरत सी घंटियाँ भेजी, नहीं मेरे गले पे लगाने के लिए नहीं भेजी। मुझे ये गिफ्ट इतना पसंद आया और मेरे सामने अनिल खड़ा है, अनिल शूटिंग कर रहा है मेरी। अनिल ने कहा मैम ये बहुत सुंदर है। और आपको पता है अनिल एक गांव से है। अनिल ने मुझे बोला कि वो बचपन में अपने हाथ से ये सब चीज़ें बनाता था। ये इतना सुंदर गिफ्ट है, ये किसी ने मुझे भेजा है कि मैम आप सुबह जिस गौशाला में जाती हैं वहाँ जाकर गौ माता को ये दे दीजिएगा। देखिए मैं ये पहना सकती थी पहले भी गाय को, लेकिन मैं आप ही का वेट कर रही थी कि मैं आपको बता दूं कि आपके भेजे हुए गिफ्ट मुझे मिल रहे हैं। और मैं चाहती हूं जब मैं एक जनवरी को शुक्रवार के दिन गौशाला जाऊं तो मैं जब सुबह सुबह साढ़े चार पाँच बजे गौशाला पहुंचूं तो मैं तब ये गौ माता को गिफ्ट दूं। And thank you so much. और किसी ने मुझे ये सुंदर सी बटरफ्लाई की जो है रिंग दी। मैं आपको आज की वीडियो के बारे में भी बता दूं कि आज 21 तारीख है, मैं आज ये शूट कर रही हूं और आज मैं पूरा दिन शाम तक ये शूट करने वाली हूं। और आज की खास बात यह है कि ये 2020 का मेरा आखिरी शूट है। मैंने डिसाइड किया कि जितने मैक्सिमम शूट मैं आज कर पाऊंगी करूंगी, लेकिन अब तो हम शूट 2021 में ही करेंगे। भाई देखिए, आपके प्यार और तोहफों के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो कल एक मैम आई थी और ये इंदिरापुरम से आई थी, ये मेरे लिए बहुत सुंदर लाख की चूड़ियाँ लेकर आई थी। इन्होंने मुझसे कहा हम ज़्यादा तो कुछ नहीं ले पाए, इससे बड़ा और तोहफा कोई हो नहीं सकता, एक सुहागन को लाख की चूड़ियाँ तोहफे में देना। इसके बाद जो मैं नेक्स्ट शूट कर रही हूँ उसमें ये चूड़ियाँ मैं पहनूंगी। तो आपके लिए तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। इतना प्यार करते हैं आप, कोई गाजर का हलवा भेजता है, कोई चूड़ियाँ भेजता है, कोई मैं जिस गौशाला में जाती हूँ वहाँ की गायों के लिए घंटी भेजता है। तो इट मैटर्स फॉर मी, मेरे लिए ये बातें बहुत ही खास और बढ़िया हैं। मैं यहाँ तसल्ली से रख रही हूँ, मेरे पास यहाँ स्टूल है जिस पे मैं अपना शूट कर करके अपना जो है वो रखती रहती हूँ। आज मैं पूरा दिन आपके साथ शूट करने वाली हूँ, जहां हम आपके लिए तमाम तरह की नई वीडियोस बना रहे हैं। जाते जाते 2020 में एकादशी है, प्रदोष है और बहुत सी चीज़ें हैं जिस पर ये सारे पेपर मैंने तैयार की हैं और मैं आज शूट करूंगी। सबसे बड़ी बात यह है कि 2021 में 4 जनवरी से देव के प्री बोर्ड के एग्ज़ाम्स शुरू हो गए हैं। एग्ज़ाम उफ, उसके नहीं मेरे, आई होप आप आ, समझ सकते हैं। सबसे पहले नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी, आप लोगों की अपनी होस्ट एंड दोस्त, आपका स्वागत अभिनंदन करती हूं। कमेंट्स में जाके जय माता दी जरूर लिखिए, लेकिन सबसे पहले कहना चाहती हूँ, बिलीव इन कर्मा। हाँ जी, आ गए आप। देखिए मेरे पास ना अलग अलग तरह से लोन्स के फ़ोन आ रहे हैं, आप मेरी बात को समझिए। कुछ लोग क्या कर रहे हैं, जो मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, मेरे परिवार का हिस्सा हैं, भाई ऐसा काम मत करिए, क्योंकि ऐसे तो मैं भी कर सकती हूँ कि मैं दो करोड़ का लोन उठा लूँ और लोन पर लिख दूँ कि लोन में मोदी जी का नंबर दे दूँ कि मैंने मोदी जी का नंबर लिया। तो कुछ सब्सक्राइबर ऐसे हैं मेरे जिन्होंने पर्सनल लोन ले लिया है और पर्सनल लोन्स में रेफरेंस नंबर मेरा दे दिया है।
अब बैंक वालों के कॉल्स मुझे आ रहे हैं, खैर आई हैंडल दैट, क्योंकि मैं आपसे बता दूं, आप हम लोग जो भी फ़ोन पर बातें करते हैं फॉर सेफ्टी पर्पस हमारी सारी आवाज़ें रिकॉर्ड होती हैं। हमारे पास एक रिकॉर्डर होता है जिसमें कोई भी मिस हैपनिंग ना हो, हमने किसी के साथ कोई गलत बिहेवियर ना किया हो, कोई हम पे झूठा इल्ज़ाम ना लगाते, तो हम सारा रिकॉर्डिंग रखते हैं। तो आपको बहुत अच्छे से पता है, मैंने आप में से किसी को लोन लेने के लिए नहीं कहा और ना ही ऐसा कहा है कि आप मेरा रेफरेंस नंबर लोन में दे दें, तो आप मेरे परिवार का हिस्सा है, लेकिन इसका नाजायज़ फ़ायदा ना उठाएँ और गलत काम ना करें। मेरा नंबर देने से तो कुछ होगा नहीं, मेरा नंबर कोई भी दे सकता है दुनिया में, उससे मेरे ऊपर लीगली कोई एक्शन नहीं बनता, लेकिन आप अपने कर्मा ज़रूर ख़राब कर रहे हैं। मैं आपको बार बार कर्मा सही करने का पाठ पढ़ा रही हूँ। मैं ये चाहती हूँ कि आप एक महसूस करो, हमारा इतना बड़ा परिवार है, हमारे परिवार में हर रोज़ लोग जय माता दी लिखते हैं और लिखते हैं थैंक यू मैम, मैं अपने परिवार के साथ बहुत सुरक्षित हूँ। हज़ारों लोग मुझसे रोज़ मिलने आते हैं और लोग कहते हैं राखी जी बाकी कुछ नहीं पता ज़िंदगी में चेंज हुआ या नहीं हुआ, लेकिन हम बड़ा पॉजिटिव फील करते हैं, हम बड़ा एनर्जेटिक फील करते हैं, घर का माहौल बदल गया है, सुबह उठने से बड़ा अच्छा लगता है। राखी जी आपकी वीडियोस हम सबसे पहले देखते हैं। मेरे हस्बैंड में बहुत चेंज आया। मैं भगवान की कसम खाकर, हरि विष्णु की कसम खाकर आपको बोल रही हूँ, दोनों हाथों को ऊपर उठाकर मैं साक्षी मानती हूँ विष्णु जी को कि मुझे लाखों लोगों के मैसेजेस रोज आते हैं कि राखी जी हमारी ज़िंदगी बदल गई, और सच में लोगों की ज़िंदगी बदल रही है। इसका कारण मैं नहीं हूँ, स्वयं आप हैं या परमपिता परमात्मा है, क्योंकि आप ट्रस्ट करके उपाय करते हैं। एक भाई साहब सामने आए जिनकी ये वाइफ मुझे चूड़ियाँ देकर गई हैं इंदिरापुरम से। उन्होंने पता है क्या बोला, राखी जी 2020 मार्च में मेरी नौकरी चली गई, मेरी नौकरी चली गई तो मैंने आपको फॉलो करना शुरू किया, मेरी वाइफ फॉलो नहीं करती थी और वो खुद मुझे बोल कर गए हैं। और सर अगर आप मेरी ये वीडियो देख रहे हैं तो मैंने आपसे कहा था कि आप ज़रूर ये बात यूट्यूब पर जाकर लिखिएगा और प्लीज़ बताइए कि हाँ मैम सही कह रही है, मैंने ऐस, मैं गया था मैम के। उन्होंने मुझे लिखा कि मेरी नौकरी जाने के बाद भी मैं यहाँ यहाँ तक कर्जे में डूबा हुआ था, मैंने शेयर मार्केट करी, आपके उपाय करे और राखी जी मुझे बहुत फ़र्क महसूस हुआ, मेरा कर्जा उतर गया, अब मेरी ज़िंदगी बहुत स्मूथ है, मुझे बहुत बहुत फ़र्क पड़ा है। बहुत टाइम से आपके पास आना चाहता था, आज मैं आपके पास आया हूँ आपको थैंक यू बोलने और अपनी पर्सनल कुंडली दिखाने की मुझे क्या करना चाहिए। लोगों को फ़र्क पड़ा है, लोगों की ज़िंदगी बदल रही है, वो बोतल वाला उपाय हो, चाहे वो घड़ी वाला उपाय हो, या वो छोटे छोटे सुबह जल्दी उठने का उपाय हो। सर्दी में ना उठने का मन मेरा भी नहीं करता, मेरा भी आजकल आधा घंटा इधर उधर हो जाता है, लेकिन मैं आपको यकीन बता रही हूँ ज़िंदगी की 90% परेशानियाँ सुबह जल्दी उठने से ख़त्म हो जाती हैं। तीन दिन उठकर देखो, you will see the change in your life. Life में बहुत परिवर्तन होता है। अब जैसे 24 दिसंबर को आप होने जा रहे हैं माला माल, जी हाँ, इसलिए नहीं कि वो क्रिसमस है, मंगल का राशि परिवर्तन हो रहा है और ये मंगल का राशि परिवर्तन किस किस राशि पर क्या असर डालेगा आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगी। वीडियो को टिल एंड तक देखिएगा।
इसमें देश और दुनिया की भी जानकारी है, अपने राष्ट्र की जानकारी है, हमारे कर्मास की जान हमारे कर्मास की जानकारी है, हमसे जुड़ी हुई बहुत खास इन्फॉर्मेशन है। लेकिन अगर आपका दिमाग इधर उधर ज़रा सा भी हो गया तो आप बहुत कुछ मिस कर देंगे। तो प्लीज़ वीडियो को टिल एंड तक ज़रूर देखिएगा और समझिएगा। यहाँ पर आपको बहुत ही चमत्कारी जानकारी आज मिलने जा रही है, इसे समझिए। मीन राशि से निकलकर मेष राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं आ, कौन? मंगल, 24 दिसंबर को, जो उनकी खुद की राशि है, ठीक है। 24 दिसंबर 2020 सुबह दस बजकर अट्ठारह मिनट के आसपास ये जो है अपना मीन राशि में से निकलकर मेष राशि में प्रवेश कर जाएंगे। मेष राशि इनकी खुद की राशि है, जहां ये 22 फरवरी 2021 तक रहेंगे। अब कैसा रहेगा मंगल का ये राशि परिवर्तन? मंगल करेंगे मंगल अपनी खुद की राशि में। आप अपने घर में आकर कैसा फील करते हैं? आप देखें ना, शनि ऑलरेडी अपने घर में है मकर राशि में, और मंगल भी अपने घर में मेष राशि में जा रहा है, तो सब बढ़िया ही होगा। हमारे देश की सीमाएं सुरक्षित होंगी, लेकिन हमारे देश के कुछ पड़ोसी देश ऐसे हैं, खुलकर बोलती हूँ पाकिस्तान, मुझे काय का डर है, जिनकी आदत है धोखा देने की, जिनकी आदत है चीन चाइना जैसे लोगों की, जो खुद भी मरते हैं और हजारों बेकसूर मासूम लोगों को मार देते हैं ऐसे वायरस बनाकर, उनकी आदत है धोखा देने की, तो इनकी धोखा देने की फितरत नहीं जाएगी। रोजगार बढ़ेगा, रोजगार मिलेगा, नए काम खुलेंगे, परंतु भूकंप के चांसेस हो सकते हैं। पूरी दुनिया में कहीं भी किसी मुल्क में भूकंप आ सकता है। ये भूकंप छोटा भी हो सकता है, लेकिन इस भूकंप से नुकसान भी हो सकता है, लेकिन डरने की ज़रूरत नहीं है। ये समय करीबन करीबन 60 दिन का रहेगा। इस 60 दिन के अंदर आपके मांगलिक कार्य हो सकते हैं, आपकी ज़िंदगी में ज़बरदस्त वाला परिवर्तन आ सकता है। किस राशि पर इसका क्या असर होगा, आइए जानते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। आप ही की राशि में प्रवेश कर रहा है, तो सबसे पहले तो आपको नमन है, नमस्कार है। आप ही की राशि का स्वामी है, अपने ही घर लौट कर आ रहा है, तो इससे बड़ी बात क्या है। आपको जो है ना रोजगार मिलेगा, आपका रोजगार बढ़ेगा, आपको राजयोग जैसा फल मिलेगा। ये आपके लगन में होने जा रहा है, तो आपके लिए बहुत ही शुभ फल देने वाला होगा। आपको इस समय सोच समझकर अच्छे तरीके से इन्वेस्ट करना होगा। समय आपका अच्छा है, नौकरी मिल सकती है, अगर नौकरी पहले से है तो इंक्रीमेंट या प्रमोशन मिल सकता है, आपको धन मिल सकता है, परंतु एक प्रॉब्लम आपके लिए करेगा। जब हम अपने घर में होते हैं ना तो थोड़े से अनकंफर्टेबल होते हैं, थोड़े आलसी होते हैं, अच्छा पहनता हूँ ना कपड़े, अच्छा देखता हूँ ना, जहाँ मर्जी लेट जाते हैं, जहाँ मर्जी खाते हैं, तो थोड़े से जिसे कहते हैं ना आलसी हो सकते हैं आप। प्लस आपकी पति पत्नी के बीच में झड़प हो सकती है, तो उन रिश्तों को थोड़ा सा बचा के आपको रखना होगा। उपाय क्या करना है, मंगलवार के व्रत रखें तो बहुत अच्छा होगा, और भोजन किसी को करा कर ही करें। देखिए, मैं तो वैसे भी इस बात को बहुत ज़्यादा मानती हूँ, क्योंकि मैं आपसे बार बार कहती हूँ कि बिलीव इन कर्मा, हमें भोजन करने से पहले किसी को खिलाना चाहिए। अब आप चाहे खुद ना खाएं, गाय को एक रोटी खिला दीजिए, ब्रेड खिला दीजिए, सुबह रोटी नहीं बनती है। कई बार मैं जब सुबह गौशाला जाती हूँ तो मैं एक दिन पहले पालक ले लेती हूँ, या वहाँ जाके चारा डाल देती हूँ, या कई बार ब्रेड खिला देती हूँ, या कई बार घर से आटे की रोली बना कर ले जाती हूँ। नहीं होता भाई रोटी बनाने का मन, तो कुछ तो खिला रही हूँ, कबूतरों को या चिड़िया को बाजरा दे रही हूँ, कौवों को मीठी खील दे रही हूँ, खाकर खिलाना, कुत्ते को दूध पिला रही हूँ। तो भाई मैं फिर घर आकर पाँच साढ़े पाँच बजे घर से निकले, छः बजे निकले, अंधेरा होता है, अपने घर आकर सात साढ़े सात बजे चाय पी, तो दिल और आत्मा अंदर से कहती है कि नहीं यार, ज़िंदगी मानव की लेके तूने गलती नहीं करी, इतने लोगों को खिलाकर तू खा रही है, इंसानियत का तू फ़र्ज़ निभा रही है। और आपको ऐसा लगता होगा आपके कर्माज आपके साथ हैं, आपका आ, आ, जो दर्पण है आपके साथ है। मेरा दर्पण बिल्कुल मेरे कैमरे के पीछे सामने है। जो लोग मेरे ऑफिस में आए वो जानते हैं कि ठीक मैंने अपने ऑफिस के सामने दर्पण लगा रखा है, क्योंकि ये दर्पण मेरे अंदर की राखी को मुझे हमेशा मिलाता है। मैं शीशे में देखकर कह सकती हूँ कि मैं ईमानदारी से काम कर रही हूँ और मैं जो भी काम करती हूँ उसमें मेरा यूट्यूब परिवार ज़रूर आता है। आपके लिए शायद ऐसा हो कि आपको लगता हो कि सिर्फ ऐसे कहने की बातें हैं, परिवार परिवार, ऐसा नहीं है। मैं जो भी काम करती हूँ हमेशा भगवान से बोलती हूँ कृष्णो अर्पण, मेरे परिवार को यानी कि मेरे यूट्यूब परिवार को इसका फल ज़रूर मिले। सबका भला हो भगवान, सबका कल्याण कर, सबकी आस्था तेरे अंदर हो। बहुत लाखों लोगों को हम सुधार ना सके, कम से कम इन पाँच लाख लोगों के अंदर अगर इंसानियत जाग जाए तो ये पाँच लाख लोग और पाँच लाख लोगों को बोलेंगे कि सब्सक्राइब दिस चैनल, उसे देखो और उनके अंदर परिवर्तन आएगा। तो क्या कैसी रही, आप अपने अंदर ये परिवर्तन ज़रूर लाएं। सिर्फ इंसानियत के नाते एक ही काम करें, वीडियो को LIKE करें, शेयर करें, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में डालें और लोगों से इस चैनल को देखने के लिए कहें। कुछ लोग नहीं बदलना चाहते, बट यकीनन अगर वीडियो रोज़ देखेंगे तो उनमें परिवर्तन आएगा। बहुत सारे लोग फ़ोन कर कर कहते हैं राखी जी आ, हम एक परिवार हैं, आते हैं, मिलते हैं, बैठते हैं, बात करते हैं कि आज आपसे मिलके बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छे कमेंट्स करते हैं। कोई और अगर नेगेटिव कमेंट्स करता है तो आप उसका जवाब देते हैं। एक बात और, आप किसी भी चैनल पर मुझे अगर देख रहे हैं तो एक बात समझ लीजिए, गुरुजी का मैसेज आता है, गुरुजी ने मेरी ज़िंदगी <clears throat> बदल दी, इस नंबर पे कांटेक्ट करें, किसी भी सवाल का समाधान चाहिए। मेरी कनाडा की एक क्लाइंट ऑलरेडी यहाँ फंस चुकी है और वो ऑलरेडी ऐसे गुरुजी के मंदिर के अंदर अस्सी हज़ार रुपये दे चुकी हैं। मैं इस गुरुजी के बारे में आपसे पहले भी बात कर चुकी हूँ। बी अलर्ट। वो वहाँ पर कोई औरत फ़ोन उठाती है, वो बोलती है मैं राखी माँ की गुरु हूँ, तो मेरी गुरु सिर्फ मेरी माँ है और कोई नहीं है। मैं एक हज़ार बार आपको बोल चुकी हूँ, अगर आप नॉर्मल अपॉइंटमेंट लेकर भी मुझसे बात करना चाहते हैं तो पहले मेरी कुर्सी देखिए, सरस्वती जी को देखिए, घड़ी देखिए, ऑफिस देखिए, पूरा चक्कर कटवाइए, सत्यनारायण भगवान की कथा जहाँ होती है वो जगह देखिए, उसके बाद आप अकाउंट में पैसे जमा कराकर अपॉइंटमेंट लीजिए, धोखे में मत आइए। लेकिन इसके बाद भी आप इन गुरु शुरुओं के चक्कर में पड़ते हो। एक बात सोचो, अगर इस गुरु में इतनी शक्ति होती, उसने किसी की ज़िंदगी बदली होती, तो क्या उसको किसी और के चैनल पर जाकर अपनी ऐड करने की ज़रूरत पड़ती? इतनी सी बात से आपको समझ आ जाना चाहिए। लेकिन अगर आप फिर भी नहीं समझ रहे हैं तो आप पैसे को बर्बाद कर रहे हैं। बिल्कुल किसी भी नकली राखी से सावधान। एक एक रुपया आपने मेहनत से कमाया है। कोई, मैं तो कह रही हूँ मुझसे अपॉइंटमेंट भी मत लो, बात ही मत करो। आप मुझे बताओ किस विषय पर वीडियो बनानी है, मैं आपको पल पल की जानकारी दूंगी और उन उपायों को करो और आपको कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। मेरी नॉर्मल बनाई हुई वीडियोस के उपाय से आपकी ज़िंदगी पूरी तरह से बदल जाएगी, ये मैं आपको लिख कर दे रही हूँ। वृषभ राशि की बात कर लेते हैं। ये समय आपके लिए अपनी शादीशुदा ज़िंदगी के लिए बहुत ध्यान रखने वाला है। पति पत्नी में तू तू मैं मैं हो सकती है, झगड़ा हो सकता है, अमंगल हो सकता है आपकी मैरिड लाइफ के अंदर, परंतु पैसे का लाभ होगा, धन बरसेगा छप्पर फाड़कर। समय आपकी सेहत के लिए भी थोड़ा सा नर्म है, मैं ये नहीं कहूँगी कि बहुत ख़राब है, तो थोड़ा सा ध्यान रखने वाला है। समय लापरवाही बिल्कुल ना करें, अपना ध्यान रखें, यात्राएं अच्छे से करें, आपके लिए व्यापार अच्छा रहेगा और जो यात्राएं इस वक्त आप करेंगे वो आपको व्यापार भी बढ़ा देगा। शंकर भगवान के ऊपर मिश्री अर्पण करना आपके लिए पूरे महीने बहुत उत्तम रहेगा और कम से कम इस साठ दिन तो ज़रूर करें बाईस फरवरी तक। Then you will definitely see the change in your life. बात करते हैं मिथुन राशि की। समय ठीक है, छात्राओं के लिए समय अनुकूल है, धन का लाभ हो सकता है, नौकरी में इंक्रीमेंट या सफलता मिल सकती है, रिश्ते भी अच्छे आ सकते हैं, विवाह का भी योग बन सकता है। आपके लिए समय उत्तम है। आपको गणेश जी की आराधना करनी चाहिए, गणेश जी को हरी हरी दुर्बा अर्पण करना जरूरी है, परंतु दिमाग का इस्तेमाल रिश्तों में मत कीजिएगा। रिश्तों में थोड़ा सा इंसान का इमोशनल रहना बेहतर होता है, लाभदायक होता है। बात करते हैं कर्क राशि की। ये समय आपके लिए लाभ देने वाला है। अगर आपने कोई कमिटमेंट कर रखी है तो वो कमिटमेंट आपकी पूरी होगी। आपकी पार्टनरशिप में आपको ध्यान देने की ज़रूरत है, सफलता आपको मिलेगी। छात्र अगर किसी भी कॉम्पिटिशन्स में बैठने वाले हैं और वो कर्क राशि या कर्क लगन के हैं तो उन्हें सफलता मिलेगी। पर आपको एक बात ध्यान रखनी है कि किसी भी तरह की दोगली बातें नहीं करनी, मतलब किसी को झूठी उम्मीद नहीं देनी, हाँ हाँ बेटा तू कल आ जाइए मैं तुझे जॉब पे रख लूंगा। Don't do this kind of things. ये कर्माज आपके खराब करता है। अगर मैं ये कह सकती हूँ मुझे पानी पीना है तो ही मुझे पानी पीना चाहिए, अन्यथा मुझे पानी नहीं पीना चाहिए। उपाय, सफ़ेद चीज़ों का मंदिर में दान करना बहुत अच्छा रहेगा। अपनी पार्टनरशिप का ध्यान रखें, पार्टनरशिप का इन द सेंस आप जिसके साथ बिजनेस में पार्टनरशिप कर रहे हैं उसका ध्यान तो रखें, लेकिन अपनी पत्नी या पति का भी ध्यान रखें। और ओम नमः शिवाय का जाप उत्तम है। सिंह राशि की बात कर लेते हैं। ये समय आपको लाभ देने वाला है। आपके काम रुक रुक कर होंगे पर होंगे ज़रूर। इस समय पर आपको इस समय का पूरा फायदा उठाना है। कर्जा आपको जो है वो उतरेगा, दाम्पत्य जीवन आपका अच्छा रहेगा, सेहत में काफ़ी सुधार होगा जो पीछे आपकी खराब चल रही थी। पैसा आपके घर में ज़बरदस्त आएगा, प्रॉपर्टी ले सकते हैं, यात्राएं हो सकती हैं, सरकारी कामकाज आपके एकदम धड़ेले से हो सकते हैं। सूर्य को जल देना है, आदित्य हृदय स्रोत का पाठ करना है और गुड़ खाना है और गुड़ दान भी करना है। अच्छा, गुड़ गुड़ खाने से मुझे एक बात याद आई, मैंने आपसे कितनी बार कहा है सर्दियों का टाइम है, आप लोग मूंगफली वगैरह खा रहे हैं ना, अच्छे से मूंगफली खाइए, लेकिन सर्दी में एक चीज़ है तिल और गुड़, इसका इस्तेमाल अगर आपने नहीं किया तो वो तिल वाले लड्डू खा लीजिए, गुड़ वाले तिल के लड्डू खा लीजिए, या तिल की चटनी बना लीजिए, या तिल भून कर सब्जी में डालिए, लेकिन सर्दी में तिल और गुड़ खाने से हमारी ज़िंदगी में फिफ्टी परसेंट बीमारियाँ दूर हो जाती हैं। और मज़े की बात आपको पता है क्या, मोटे भी नहीं होते। कन्या राशि की बात कर लेते हैं। समय ज़्यादा अच्छा आपके लिए नहीं है, ये समय आपको फेवरेबल नहीं है। मेहनत आप करेंगे बहुत ज़्यादा और उसके कंपेरेटिव फल मिलेगा कम। कोर्ट कचहरी में भी आपको काबू रखना होगा, आपकी हार हो सकती है, आपको गुस्सा बहुत आ सकता है, सेहत का ध्यान रखें, आप बदनाम भी हो सकते हैं, आपका कोई दोस्त आपको धोखा भी दे सकता है। बाप रे बाप, पर मैं हूं ना, महामृत्युंजय का पाठ करना बहुत उत्तम है और मिट्टी के बर्तन का दान इस वक्त करना जैसे मटका या मिट्टी की कोई कढ़ाई मंदिर में ब्राह्मण को दान कर दे तो इस कष्ट और तकलीफ के समय से आप बच जाएंगे। बात तुला राशि की, अगर आपकी बात की जाए तो शनि की ढैया चल रही है। इस समय शनि की पूजा आपके लिए बेहद उत्तम है। माला फेरते रहें, समय आपको लाभ देगा, अचानक सफलता मिल सकती है। रिश्तों का आपको ध्यान रखना है। आपका कोई करीबी दोस्त का रिश्ता या करीबी रिश्ता टूट सकता है या आपकी पत्नी गुस्से होकर मायके भी जा सकती है। बहुत संभल कर चले। वैसे समय आपके फेवर में है धन को लेकर, पर रिश्तों को आप नहीं संभाल पाएंगे। दो गली बातें बिल्कुल मत करिएगा, आपके रिश्ते खराब हो जाएंगे, उलझ जाएंगे। तुलसी की परिक्रमा, तुलसी के दर्शन, तुलसी के पांच पत्ते खाना आपके लिए बेहद उत्तम रहेगा। अगले साठ दिन अपने रिश्तों को संभालें। वृश्चिक राशि, आपके नए कार्य होंगे, नए कार्यों में मन लगेगा, नई नई स्कीम्स आएंगी, नया नया कारोबार बढ़ेगा और कारोबार अच्छा रहेगा। गुस्सा आपको बहुत ज़्यादा आएगा। अपने परिवार वालों से होगी आपकी लड़ाई, जीवन साथी से भी आपकी मनमुटाव हो सकता है। आपको गाड़ी बहुत संभल कर चलानी है, इस वक्त आपका एक्सीडेंट भी हो सकता है। उपाय, हनुमान जी की पूजा करें और केसर से मिला हुआ दूध आप पिएं। सर्दी में केसर का दूध पीने से सर्दी भी कम लगती है और आपका गुरु ग्रह भी बहुत अच्छा हो जाता है। चलिए अगली राशि की बात कर लेते हैं जो है धनु राशि। ये समय सफलता को दिलाने वाला है, आय को बढ़ाएगा, आपको सक्सेस दिलाएगा, काम में आपके परिवर्तन लाएगा, लेकिन आपके परिवार में लड़ाई झगड़ा हो सकता है और ये लड़ाई झगड़े का कारण आपके छोटे भाई बहन रहेंगे। आपकी कोई पुरानी बीमारी भी मुंह खोलकर आपके सामने आ सकती है, इसलिए अगर आपने हेल्थ इंश्योरेंस नहीं करा रखा तो जरूर कराएं। उपाय, विष्णु जी की पूजा आपके लिए भरी बहुत ही उत्तम है और हल्दी का दान मंदिर में करना बढ़िया रहेगा। बात करते हैं मकर राशि। ये समय थोड़ा सा संभल कर चलने का है। मकर राशि आप ही की राशि में शनि गोचर कर रहे हैं। आपके जैसे होंगे कर्म, शनि वैसे ही देंगे फल। आपको मैं बता दूं कि कोई प्रॉपर्टी की आपकी बड़ी डील हो सकती है, कोई शुभ समाचार आपको मिल सकता है। अगर थोड़ा सा जोर लगाए तो कोर्ट कचहरी के कामों में भी सफलता मिल सकती है, लेकिन कोई गलत कार्य जैसे ड्रिंक करना, जैसे नॉनवेज खाना, इन साठ दिनों में अगर आपने कोई भी गलत कार्य किया तो ऊंचाई की जगह पर नीचाई की तरफ आ जाएंगे आप। आपको उपाय क्या करना है, शमशान घाट में जो पीपल का पेड़ होता है उस पर शनिवार के शनिवार जाकर जल दीजिए, आपकी समस्याएं सब हल हो जाएंगी। बात करते हैं कुंभ राशि की। अगर आप डॉक्टर हैं तो ये समय आपकी फील्ड के लिए बहुत अच्छा है। अगर आप डॉक्टरी की पढ़ाई कर रहे हैं तो भी आपके लिए बहुत अच्छा है। समय आपके लिए अच्छा है, लेकिन आपको अपने गुस्से पर काबू करना है। अगर आपने गुस्से पे काबू नहीं किया तो परिवार में बच्चों के साथ आपकी लड़ाई झगड़ा हो सकता है। आपकी सेहत का भी आपको ध्यान रखना है। आपको मंदिर में काले तिल दान करने हैं और लकड़ी का दान करना बेहद उत्तम रहेगा। कुंभ राशि ओवर स्मार्ट बनने के चक्कर में, किसी और का बुरा करने के चक्कर में खुद का बुरा मत कर जाइएगा। मीन राशि, ये समय आपके लिए सफलता दिलाने वाला है। यात्राएं होंगी, सेहत अच्छी रहेगी, बच्चों की तरफ से कोई गुड न्यूज़ मिलेगी। शिक्षा कर, जो कर रहे हैं, कॉम्पिटिशन्स में जो बच्चे बैठ रहे हैं उनके लिए सफलता का बहुत ही बढ़िया समय है ये। बड़ों का आशीर्वाद मिलेगा। सत्यनारायण भगवान की कथा घर में करें और चने की दाल ज़रूर खाएं और चने की दाल मंदिर में भी दान करें तो बहुत उत्तम रहेगा।
मंगल मांगलिक कार्य करता है, मंगल हमें प्रॉपर्टी की डील्स करवाता है, मंगल हमें धन दिलवाता है, मंगल हमारा कर्जा भी उतरवाता है। मैं आपको बता दूं, बारह की बारह राशियों में से कोई भी राशि आपकी हो, अगर आप कर्जे में डूबे हुए हैं तो ये साठ दिन आपका कर्जा यूं चुटकी बजाकर उतर सकता है। आपको सिर्फ एक छोटा सा काम करना है, पूरे के पूरे इन साठ दिन सुंदरकांड का पाठ, संकट मोचन, हनुमान चालीसा, बंदरों की सेवा, बंदरों को गाजर खिलाना, बंदरों को बहुत ज़्यादा उनकी सेवा करना, उनके दर्शन करना बेहद उत्तम रहेगा। सेब खिला दीजिए उन्हें, आपके लिए भला रहेगा। मैंने आपको एक उपाय बता रखा है कर्जा उतरने का, अगर आपको याद हो। इस साठ दिन में वो उपाय लगातार साठ दिन कर लीजिए। आठ सौ ग्राम गाजर हनुमान जी के मंदिर में आपको चौबीस तारीख से रखनी शुरू करनी है। और जब ये उपाय करने जाए, हाँ हेलो, हाँ कहाँ हो, आ रहा हूँ, ये सब मत करिएगा। जब भी हम कोई उपाय करने जाए, हमारी जबान बंद हो, चुपचाप आराम से शांति से बिना किसी को बताए जाएं तो उपाय हमारे काम आते हैं। आठ सौ ग्राम गाजर पवन पुत्र हनुमान जी के सामने रखना, हाथ खोलना और बोलना, हे पवन पुत्र हनुमान, मेरा कर्जा उतर गया, मेरा कर्जा उतर गया, मेरा कर्जा उतर गया। बस इतना ही बोलिएगा, कर्जा साठ दिन के अंदर ही उतर जाएगा। चमत्कार अपनी जिंदगी में देखिएगा। हनुमान जी का मंदिर एक ही हो, जाने का समय शाम सुबह हो सकता है, पर उपायों को करने का सबसे अच्छा समय है कि सूर्य उदय हो चुका हो और सूर्य अस्त से पहले उपाय कर ले। तो ये वाला बैलेंस बनाकर रखिएगा। अगर इस बीच में आपको टूर पर जाना पड़े तो आठ सौ ग्राम गाजर घर के किसी सदस्य को देकर जाइए कि मैं इतने दिन के लिए बाहर जा रहा हूँ, इतने दिन तुम हनुमान जी के सामने जाके ये गाजर रखाना। इससे भी आपको फल फलीभूत होगा। अगर आपके घर का कोई व्यक्ति एक काम नहीं करना चाहता तो आप उसके लिए कर लीजिए ये काम, इतना भी कर लीजिए, इससे भी आपको बहुत फायदा होगा। उम्मीद करती हूँ कि मंगल का ये राशि परिवर्तन आपके जीवन में मंगल लेकर आए। फिलहाल डॉक्टर वाई राखी को दीजिए इजाजत। हंसते रहिएगा, मुस्कुराते रहिएगा और इस साठ दिन लाल कपड़े खूब पहनिएगा, खुश रहिएगा, मांग में सिंदूर भरिएगा, लाल लाल बिंदी लगाइएगा, जिससे आप सदा सुहागन रहें और आपके पति की किस्मत चमके। ये यूं ही बिंदी नहीं लगाई जाती। जो महिलाएं लाल रंग की बड़ी बड़ी बिंदी लगाती हैं उनका कॉन्फिडेंस, आत्मविश्वास तो बढ़ता ही है, लेकिन उनके पति का मान सम्मान और प्रतिष्ठा भी समाज में हमेशा बढ़ती है। जय माता दी। जीवन में है समस्या, नहीं मिल रहा तकलीफों से छुटकारा, नहीं मिल रही मनचाही नौकरी, टूट गया है विश्वास, सांस से आपकी बिल्कुल नहीं बनती और खत्म हो गई है आस, भगवान से आपका विश्वास उठ चुका है। टैरो के अठहत्तर कार्ड खोलेंगे भविष्य का राज। सरकारी नौकरी से हैं आप कोसों दूर, कुंडली जगाएगी कुंडली जागरण, कुंडली बताएगी आपका भविष्य। ऊपर से ये जादुई हवाएं, ऊपरी हवाएं, जादू टोना तंत्र विद्याएं, पति पत्नी और वो करना होगा खुद पर विश्वास। दीजिए मुझे भी एक मौका, अपनी कुंडली दिखाइए, टैरो कराइए, लेकिन अपनी जिंदगी को जल्द बदलवाइए। मैं हूं डॉक्टर वाई राखी, आप मुझसे बात कीजिए, फ़ोन कीजिए, अपॉइंटमेंट लीजिए, आपकी ज़िंदगी के अंदर आएगा ज़बरदस्त बदलाव।